महादीप एवं महासागरे बेसिन की उत्पत्ति हम सभी जानते हैं कि लगबग 70.8 प्रतिशत भाग हमारी प्रत्वी का जल मगन है जो जल से आफरत है और 29.2 प्रतिशत भाग इस्थल से आफरत है जल और इस्थल का वित्रण हमारी प्रत्वी पर एक समान नहीं है कुछ महत्मुन्ट तत्या हैं जिनको हमें महाधिप और महासागिरी बेसिन की उत्पत्ति से पहले जानना आविशक है पहला उत्री गोलार्द में इस्थल की प्रधानता है समस्थ इस्थल भाग का 55 प्रतीशत भाग विशुवत रेखा के उत्तर में इस्तित है अथा उत्री गोलार्द में इस्तित है इसके विपरित दक्षणी गोलार्द में जलिय भाग की अधिक्ता है यदि प्रत्वी को दो गोलार्दों में बाता जाए और उत्री गोलार्द का जो पोल सेंटर है वो English Channel को मान लिया जाए तो उत्री गोलार्द है उसको हम इस्थल गोलार्द या Land Hemisphere कहेंगे और दक्षिनी गोलार्द का यदि पोल धुरूप है हम New Zealand के पास मान लें तो दक्षिनी गोलार्द को हम जल गोलार्द कह सकते हैं समस्त इस्थल में 83 प्रतीशत जो भाग है इस्थल गोलार्द में जल गोलार्द में 96 प्रतीशत भाग समलित होगा यदि हम दोनों पोल्स की पोजिशन्स को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं किन्तो एक सामान ने जो बात आ रही है वो यह है कुल मिलाकर कि उत्री गोलार्द ने वो इस्थलिये गोलार्द है और दक्षनी गोलार्द है वो जलिये गोलार्त है दूसरी मेहत्मन बात मादीबे भाग जो है जितनें भी मादीबें उनकी आकडर्ती एक तिर्भूच के आकार में है आप देख रहे हैं जैसे एक example हम ले रहे हैं कि उत्री अमेरिका उत्री अमेरिका आर्क्टिक सागर के पास आप देखेंगे कि उपर की और चोड़ा है और नीचे की और आने पर जैसे विश्वत एका के पास आता है सकड़ा हो जाता है इसी प्रकार दक्षणी को अमेरिका को देखेंगे उपर से चोड़ा है और नीचे आने पर सकड़ा है अफरीका की पोजिशन भी लगवग वैसी है यदि हम भारत को एक सोतंतर रूप से माल लें तो भारत भी उपर से चोड़ा है नीचे से सकड़ा है तो कहने का अर्थ है कि आर्क्रिक सागर के साहरे इनका आधार है और जो सीर्ष है इनका एपेक्स है वो दक्षिन की ओर है पर्षिमी कोलार्द में उत्तरी और दक्षिन अमेरिका जो एक्जामबल के रूप में मैंने आपको समझाया तिर्भूच के रूप में बतते हैं यही अन्य माधिपों के लिए भी है एक आस्ट्रेलिया को छोड़ दीजिए आप बाकी सभी माधिपों के साथ ये नियम लागू होता है मोटे तोर पर महासागर भी तुर्भूजाकार है इस्तल भाग के विप्रित महासागरों का जो आधार है वो इस तल के विप्रित होगा अंटार्टिका की तरफ है यह नीचे की तरफ है दक्षिन की तरफ वोन का आधार वहाँ पर चोड़ा है और उपर की और जाने पर ये सकड़े हो जाते हैं जैसे ग्रिल लेंड के पूरव में अट्लांटिक महासागर हिंद महासागर का सीर्ष है वो बंगाल के खाड़ी में है और अरफ सागर के रूप में इसका सीर्ष है और उपर की और जाने पर ये सकड़े हो जाते हैं इसी प्रकार प्रशाद महासागर का सीर्ष है ये अलूशियन दीप के पास है और आधार है वो दक्षिन में है उत्री धुर्व के चतुर्दिक जल भाग का विस्तार है जबकि दक्षिन धुर्व के पास इस्तल भाग का विस्तार है ये भी एक महत्मुन बात है दोनों जो हमारे पोल्स है वो भी एक दूसरे के विपरित है उत्री धुरुप हमारा जो है नॉर्थ पॉल वो जल से गिरा हुआ है आर्क्टिक सागर से जबकि दक्षिन धुरुप है हमारा वो अंटार्टिका महाधीप से गिरा हुआ है दरातल पर जल तता इस्तल भाग एक दूसरे के विपरित इस्तिर है दरातल पर 45.6 प्रतीशत भाग में सागर के विपरित सागर की स्थिति है तता केवल 1.4 प्रतीशत भाग में स्थल के विपरित स्थल मिलते हैं लगबग 95 प्रतीशत भाग सागर के विपरित मिलता है केवल कुछ अफवाद हैं जैसे पैटागोनिया उत्री चीन के विपरित इस्तित है और पुर्टकाल इस्पेन के विपरित न्यूजी लेंड इस्तित है अब बात आती है महादी पेवब महासागोर्थ की उत्पत्ति के प्रमुख सिद्धान्त दो काटेगरी में हम इन सिद्धान्तों को बाट रहें एक है संकुचन सिद्धान जिसके अंतरगत प्रत्वी के जो भी भाग बने हुए अपनी जगह परिस्तित है और वहीं पर उनमें बहुती की परिवर्टन हुए और दूसरा विस्तापन सिद्दान जिसके अंतरगत प्रवाहा बलों को जिम्मेदार माना गया है वर्तमान भू इस्तला करतियों के निर्मान के लिए जो पहला सिद्दान थे हमारा उसके अंतरगत सबसे पहले लौड केलविन मोहदे ने कुंडला का निहरी का परिकल्पना प्रसूत की थी और उन्होंने कहा था कि सीतलन होने की अवस्ता में प्रत्वी पर कुछ भाग उचे उठे हुए रहेगे और कुछ भाग है वो नीचे थस गए उचे उठे हुए भाग माधीब बने और नीचले भागों में वाश्पी करण के परिणाम सरू वायू मंडल ये जलवाश्प के करण महासागरों का निर्बान हुआ किन्तु यह सिद्दान्त मानेता प्राप्त नहीं है परंतु इसे इसलिए पढ़ा जाता है क्यो मोल्ड वलन की क्रिया को समझाया और वलन वनने के कारण इनों नहींका कि उपर उठे हुए भाग महाधीब और नीचे भाग रह गए थे वो महासागर बन गए किन्तु पूरे पूरे संसार के उपरेदी हम देखते हैं तो महाधी पर महासागरों का वित्रण एक समान नहीं है आता ही है सिद्दान्त भी यहां पर फेल हो जाता है इसी क्रम में एक और बहुती इंट्रेस्टिंग सिद्दान्त हमारे सामने आया था जिसको हम चतुष फलक परिकल्पना के नाम से जानते ह लौतिन ग्रीन ने पूरी प्रत्वी को एक टेट्रा हेडल शेप में डिवाइड किया था और उनका सिद्दान्त है जामिती नियमों के आधार पर उन्होंने दो बाते कही थी कि एक गोला वह आकरती है जिसका आयतन ज्यान से सुनें आप कि गोला गोला इस पेर वह आकरती जिसका आयतन दरहते लिए छेतरफल की अपेक्षा सरवादिक होता है a spare is dead body which contains the largest volume with respect to its surface area एक चतुष फलक वह आकरती है जिसका आयतन दरहते लिए छेतरफल की अपेक्षा नियूनतम होता है यहाँ दोनों आकरतियां एक जिस बनी एगी उससे लेकिन दोनों के आयतन में अ एक जिसका आयतान दरातल ये छेतरफल की ये पेक्षा अधिक है, दूसरा जिसका आयतान दरातल ये छेतरफल की ये पेक्षा नियून है, उन्होंने ये माना कि हमारी जो प्रत्वी है ये प्रारम में तरल अवस्ता में थी और चारों और से इसके उपर दबाव पढ़ा, शुद्र रूप से नहीं लेकिन कुछ-कुछ चतुष फलक के रूप में आ गई और उठे हुए जो भाग हैं उनके अंदर महाधीब बने और निशले भागों के अंदर महासागर बने जैसा कि उन्होंने चतुष फलक के चारों कॉर्नर्स के ओपर साइब्रेरिया, कनाड़ा और अंटार्डी का और बीच में मद्य में यूरॉप को दिखाया और इनके निशले जो भाग थे वो आर्क्रिक सागर, हिंद महासागर, अट्लांटिक सागर और पीछे का पूरा जो की एक तिया ही भाग के ओपर फैला हुआ है, प्रशान्त महासागर इसको दिखाया, किन परिकल्पना में कुछ मूलवूत कटनाई थी, एक तो ये कि एक चतुष फलक के रूप में प्रत्वी को बदलना संभव नहीं है, यदि इतना प्रिशर लगाकर प्रत्वी को चतुष फलक के रूप में गोले से बदला जाएगा, तो प्रत्वी का परीब्रह्मन ही रूख सकता है, और इसी प्रकार जल थलका जो वित्रण है, उसको समझने के लिए तो इस सिद्दान्त ठीक था, लेकिन इसकी जो प्रत्वी की आकरती है और अपनी कीली पर जो घूमती है, तिव्रगती से परिब्रमन करती है, उनको लेकर ये सिद्दान्त अपनी बात पूरी तर इस पर्ष्ट नहीं कर पाया, इसलिए ये है, फेल हो गया, लेकिन संकूचन के रूप में इस सिद्दान्त ने प्रत्वी पर जल और थलके वित्रण को बहुती सुन्दर तरीके से समझाये था, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैं फिर भी आपसे कहूँगा कि ये प्रत्वी के उत्पत्ति और महादीप, महासागरो के उत्पत्ति को आपको अच्छे से समझना है, तो प्लीज आप वेगनर और प्लेट टेक्टोनिक सिद्दान्त से पूर संकूचन सिद्दान्तों को अवश्य पढ़ें, क्यों? क्योंकि इने पढ़ें बिना हम ये नहीं जान पाएंगे कि वेगनर महादे ने अपनी बात क्यों कर कही थी, ठीक है? तो इसलिए आप इस बात का विश्य दियान रखें, अगला जो सिद्दान्त आता है, वो इसके बाद, पहली बार, F.B. टेलर महादे ने 1908 में महादीप ये प्रवा सिद्दान्त दिया था, जिस भी अवरोद कम है, वहाँ का भाग लॉप के रूप में प्रवाहित होने लगा, और उसके अग्र भागों में परवत तथा, D.P. चापों का निर्मान हुआ, हिमाले, काकेश्यस तथा, आलपस परवतों का निर्मान, लॉरेंशिया तथा, गोंडवाना लेंड क्या, दुर परवतों को देखने से ये भी ग्यात होता है, चूकि हम वलित परवतों को देखते हैं, चाहिए रॉकी जो, एंडीजो, हिमाले हो, हम देखते हैं कि वो अपने किनारे की और बिल्कुल खड़े हुए हैं, तो ये सिद्दान्त ये तो बताता है कि किनारे की और जाना बहुत ही मुश्किल बराकाम है। दूसरा, कृटेसियस यूग में चंद्रमा की जुआरिये शक्ती, टर्जरी यूग के परवतों के लिए जिम्मेदार है, तो फिर उससे पहले के जिसे अपलेशियन परवत का निर्मान कैसे हुआ, हमारी अरावली का निर्मान कैसे हुआ, इसके उपर भी वो प्रकाश्ट नहीं डाल पाए। इन सभी समझ्चाओं को सुल जाने के लिए बहुती बहतरेन एक और सिद्धान्त हमारे सामने आता है, अगले वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे, कोर्स में है, बहुती मैत्पूर्ण है, और बहुती इंट्र अगले सिद्धान्त में हम देखेंगे वीडियो के माढियम से, कि किस परकार वेगनर फ्रटिबादित किया और कौन-कौन से ऐसे वानस्पतिक प्राणिशास्त्री है, और भुदाГर्विक उदाहरन उन्होंने दिये, जिस से इनका सिद्दान्त सत्यता के बहुती नस्दीक नजर आता है आगे चलके सिद्दान्त में कुछ कतीपे कमिया रही लेकिन फिर भी बहुत सारे उदार्णों के कारण यह कई सालों तक लगवक 30-40 साल तक बड़ा लोग प्रिय रहा था तो वेकनर का प्रफासिद्दान्त अगले वीडियो का आप इंतजार कीजिए Have a good day, bye